जानो करते हैं हलो एवरिबोड़ी है मैं मैं सेल्फ मनुज भाग फ्रॉम गवर्मेंट पॉलिटक्निक कॉलेज जूरू टूपोर्ट नेटफ़र्क हम पढ़ रहे थे टूपोर्ट नेटफ़र्क में हमने अभी ता जट पैरमिटर्स और य पैरमिटर्स का अध्यान किया आज हम ABCD पैरमिटर्स के बारे में मैं बात करूँगा इसको हम ट्रांस्मिशन पैरमिटर के नाम से भी जानते हैं जनरली अगर हम देखें ABCD पैरमिटर्स तो इसका यूज एनलेसिस पावर ट्रांस्मिशन में किया जाता है जसकी मैंने पहले भी बताया था टूपोर्ट नेटवर्क है टूपोर्ट नेटवर्क में चार वेरियेबल्स हमारे यहां पे अवेलेबल है V1, I1, V2, I2 और आज हम पढ़ रहे हैं ABCD पैरमिटर्स ABCD पैरमिटर्स में अगर हम देखें तो जो V1 है वो फंक्षन है V2 और I2 का इसी तरह I1 जो है वो फंक्षन है V2 और I2 का यहां पर V1 और I1 dependent variables है V2 और I2 independent variables है इसको अगर हम देखें तो हम इसको इस तरीके से भी शूगर सकते हैं V1 is equal to A V2 minus B I2 and I1 is equal to C V2 minus D I2 अगर हम देखें यहां से अगर ABCD parameter का माद निकाले तो A 1 upon A is equal to आता है V1 upon V2 when I2 is equal to 0 इसका मतलब यह हुआ I2 0 का मतलब होता है open circuit open circuit voltage gain not this I think 1 upon A is V2 upon V1 1 upon B is equal to I2 upon V1 when output V2 voltage is equal to 0 यह कानाता है short circuit transmission admittance इसी परकार गरन अपन C जो है वो होगा V2 upon I1 when I2 is equal to 0 this is also known as open circuit transfer transfer impedance and similarly when minus 1 upon D is equal to I2 upon I1 when V2 is equal to 0 it is known as short circuit current gain अज हम एक एक्जाम्पल लेंगे और उस एक्जाम्पल की मदद से हम यहां पर ABCD parameters निकालते हैं let us take an example 2 ohm है 10 ohm है 4 ohm है V1 I1 V2 I2 अगर यहां देखे हम यह I1 आ रही है यह इसमें जो आईगी वो आईगी I1 प्लस I2 हम यहां पर loop analysis से बात कारते हैं in loop 1 V1 is equal to 2 I1 plus 10 I1 plus I2 that is equal to 12 I1 plus 10 I2 इमेरी पहली equation होगे in loop 2 V2 is equal to 4 I2 plus 10 I1 plus I2 यह कितना हो गया 4 I2 plus 10 I1 plus 10 I2 that means 10 I1 plus 14 I2 इससे पहले हमने यहां पे देखा था कि V1 is equal to A V2 minus B I2 and C is equal to I1 is equal to C V2 minus B I2 था अगर हम यहां देखें तो यहां पे V2 I2 में from equation second अगर हम देखें I1 का मानने का लें अगर हम 10 I1 is equal to V2 minus 14 I2 and I1 is equal to 1 upon 10 V2 minus 14 upon 10 I2 यह मेरी जो equation आई है 0.1 V2 minus 1.4 I2 this is equation number 3 इस equation 3 को I1 के मान को में putting equation 3 into equation number 1 अगर हम रखें यहां पे V1 आजाता है 12 0.1 V2 minus 1.4 I2 that means 1.2 V2 minus 16.8 I2 अब इस V1 के मान को 12 में plus 10 I2 आजा है 10 I2 आजा है equation 3 and 4 with equations of ABCD parameter we get A is equal to 1.2 B is equal to 6.8 ohm C is equal to 0.1 ohm and D is equal to 1.4 So, इस तरीके से हम यहां पर जो ABCD parameters के सवाल हैं उनको अपने को हल करना है Thank you झाँ